दिली से सटेक गुरुगराम में विजलन्स टीम दोरह A.S.I. को रिश्वत मामले में गिरफ़तार करने का मामला सामने आया है दरसल विजलन्स टीम को शिकायत मिली थी कि बाशापुर थाने में तेनात A.S.I. परमोद कुमार सीम विंडो की तफ़तिश मामले में दस अजार की रिश्वत की डिमांड कर रहा है मामले की गंबीरता को देखते हुए विजलन्स टीम ने बाशापुर थाने में रेड कर A.S.I. परमोद को रंगे आतों की रफ़तार कर मामले का खुलासा कर दिया वहीं शर्मनक मामले ने गुरुगराम पुलिस की शेवा सुरक्षा और सयोग जैसे लोक लुबावन नारों की पोल खोल कर रख दिया कि कैसे पुलिस थानों में रिश्वत का खेल खुले आम खेला जा रहा है कैसे पुलिस थानों में इंसाफ की जगा शिकायत करताओं को मानसी पर तारना के दोर से गुजरना पड़ रहा है वहीं इस मामले में विजलन्स में तेनाड़ डियास पी रमेश कुमार की माने तो 52 वर्ष एयसाई परमोद कुमार बीते काफि समय से बाशा पुर्थाने में तेनाड़ था बराल विजलन्स चीम मामले की तफ्तिष में जुटी है पर्मोद कुमार जो बात्साफर में जो जो पूरा करके मेरे फैरो में करने के लिए साथ दस जार की डिमांड की दिए लेकन साथ जार में मारा सोधा तैय हुआ है जिसे नाज मेरेको पैसा लेने के लिए बुलाया है, मैं इस रिश्वत का पैसा ने देना चाहता हूँ इसे लिए मैं चाहता हूँ कि इस रिश्वत खोर्व काबू करके उसके क्लाब करूए कि लिए हैं कहां से आपने ग्रफतार किया सर इसको? आपको बता दे कि गुरूगराम पुलिस के दामन पर इश्वत के दाक का ये कोई पहला मामला नहीं है बलकि इसी हफते सूमवार को कौंस्टेबल शक्ती सिंग को डेड़ लाग की रिश्वत लेते रंगे आतों की रफ़तार कर 30 लाग की रिश्वत मांगे जाने मामले का खुला सकिया था ब्यूरो रिपोर्ट नियूज ब्रोडकास्ट